हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का science and fun 9th 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज की वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो में से एक है और बहुत छोटू सी वीडियो है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये बता दूंगी, क्लियर कर दूंगी जो भी कंफ्यूजन है आप class 10th वालों के दिमाग में सिलेबस को लेके। क्योंकि कोई बच्चा कह रहा है कि मैम हमें तो बोल दिया पूरा चैप्टर कर लो, कोई कह रहा है मैम हमें एक टॉपिक करवाया है, कोई कह रहा है मैम ये तो आ रहा है, कोई कह रहा है मैम ये तो नहीं आ रहा है। तो मैं आपको सीबीएसई की साइट पे जो अपडेटेड सिलेबस है, जो 2023-2024 के एग्जाम में आने वाला है, इस सेशन के एंड में एग्जाम में आने वाला है, वो पूरा सिलेबस आपको इस वीडियो में बता दूंगी, समझा दूंगी और आपको अब तैयारी उसी के हिसाब से शुरू करनी है। बहुत सारे, अ, ऐसे बच्चे हैं जो कंफ्यूज्ड हैं कि हम ये कर चुके हैं, अरे ये तो आ ही नहीं रहा था। कुछ बच्चे आगे चलते हैं, वो कर लेते हैं वो चैप्टर्स। तो अब आप ये वीडियो देखने के बाद आपकी सारी कंफ्यूजन जो है वो दूर हो जाएगी। तो मैं आपको इंट्रोड्यूस कर देती हूँ, मैं हूँ रीमा घई और मैं science and fun 9 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे और पेड कोर्सेज में एसएसटी पढ़ाती हूँ। तो चलिए लेट्स बिगिन। पहली बात तो ये पूरा का पूरा अपडेटेड सिलेबस जो है वो इस साल का है, 2023-2024 का। जो आपके अब मार्च में एग्जाम्स होंगे बोर्ड के, जो कह रहे हैं फेब 15 के बाद शुरू हो जाएंगे। बच्चे बहुत मेरे को बता रहे थे मैम डेट आ गई है, ऐसा नहीं होता, हर साल ही इसके बाद ही स्टार्ट होते हैं, तो वो एक्सपेक्टेड डेट होती है, वो फरवरी 15 के बाद स्टार्ट हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हिस्ट्री में क्या-क्या आ रहा है, हिस्ट्री में कौन-कौन से चैप्टर आ रहे हैं, कौन-कौन से चैप्टर डिलीट हुए हैं और कौन-कौन से चैप्टर में से कुछ-कुछ पोर्शन डिलीट हुआ है। पहली बात तो ये बच्चों, बहुत सारे बच्चों ने इस साल बुक खरीदी है, लेकिन जिन्होंने भी बाहर से लाइक बुक स्टोर से बुक खरीदी है उन लोगों ने उन्हें लास्ट ईयर वाली बुक्स ही बेची है। स्कूल से ली हुई बुक्स तो भैया वो उसी साल की होती है, लेकिन कई बच्चों ने होता है ना कि स्कूल से नहीं लेते, बाहर से ले लेते हैं, तो वो पुरानी दे दी है कई बच्चों को। तो प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिएगा, अपडेटेड है इस बार की NCERTs भी और उसमें भी बहुत कुछ ऑलरेडी डिलीटेड है, वो करना ही नहीं है। तो जो ऑलरेडी न्यू सिलेबस में, न्यू बुक में आया हुआ है वो मैं मेंशन नहीं करूंगी। जैसे एग्रीकल्चर चैप्टर आपका ज्योग्राफी का है, उसमें ऑलरेडी बुक में, नई बुक में ही डिलीट कर दिया कुछ क्रॉप्स, तो वो आपको नहीं करने होंगे, तो वो आपको मैच करना पड़ेगा। मैं आपको सीबीएसई के अकॉर्डिंग हिस्ट्री का सबसे पहले बता देती हूँ। हिस्ट्री में बेटा जी 5 चैप्टर आ रहे हैं, you won't believe, हमारे टाइम पे 8 चैप्टर हुआ करते थे और इतने कम हो गए हैं। पहले में 3, फिर दूसरे में 3 एंड लास्ट में 2, 3 3 6 और 2 8, यस 8 चैप्टर होते थे और सारे के सारे हमें करने पड़ते थे, मतलब 7 करने होते थे, सिर्फ लास्ट के 2 में चॉइस होती थी। लेकिन अब आपके मात्र 5 चैप्टर हैं, 5 में से भी सिर्फ 4 ही आ रहे हैं और 4 में से भी सिर्फ 3 ही आ रहे हैं कह सकते हो आप, क्योंकि मैं आपको बताती हूँ कि क्या-क्या नहीं आ रहा है। सबसे पहले चैप्टर नंबर 1 है बेटा the rise of nationalism in Europe, जो मैं आपको यूट्यूब पे बार-बार लाइव आ आके उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता भी रही हूँ।
तो वो आपको हेल्प मिल रही होगी वहां से। तो ये चैप्टर पूरा का पूरा कंप्लीटली आ रहा है एग्जाम में, आपके मिड टर्म में, पीटी में, बोर्ड एग्जाम में, सब जगह ये आ रहा है। सेकंड चैप्टर आपका नेशनलिज्म इन इंडिया कंप्लीटली आ रहा है और इसमें से तो बच्चों मैप भी आता है, मैप वर्क भी आता है इंडिया से, और वो भी मैं अभी रिसेंट अभी लाने वाली हूँ मैप की वीडियो, और उसी में से मैप इस चैप्टर का आएगा। उससे बाहर आ गया तो यहीं पे आके उसी वीडियो के नीचे आगे जाके भैया लिख देना कि आपने झूठ बोला था। Third chapter the making of global world, बड़ा ही कंफ्यूजिंग सा, बहुत ही बड़ा सा चैप्टर हुआ करता था, लेंदी, लास्ट ईयर भी आया था, तीन तीन बार समझाया था बच्चों को, लेकिन इस बार सिर्फ और सिर्फ उसका फर्स्ट टॉपिक से one point third topic, one point three topic तक आ रहा है बस। तो ये जो पर्पल में लिखा हुआ है to be evaluated in the board examination, कितना सब टॉपिक्स आएंगे बच्चों 1 to 1.3, that is pre modern world to conquest, disease and trade, that's it, that's it. और इसमें से जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो भी मैं आपको जब ये पढ़ा रही होंगी बताऊंगी, उससे बाहर नहीं आएगा, उससे बाहर बिल्कुल नहीं आएगा। देन चैप्टर नंबर 4, देखिए बेटा ये चैप्टर नंबर 4 एक्चुअली सीबीएसई की साइट पे बोर्ड एग्जाम वाले सिलेबस में मेंशन नहीं था, लेकिन मैंने यहाँ लिखा है क्यों, क्योंकि बहुत सारे स्कूल्स में ये चैप्टर पढ़ा रहे हैं, क्योंकि ये चैप्टर सिर्फ और सिर्फ पीटीज में असेस किया जाएगा। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे कहते हैं कि मैम हम इनको ना लर्न करें क्या, हमारे आगे तो आने रहा, वो आपकी टोटली चॉइस है। ये बोर्ड एग्जाम में नहीं आने वाला एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, सिर्फ और सिर्फ ये पीटी में ही आएगा, पीरियोडिक टेस्ट में ही आएगा बस, उसके आगे नहीं आएगा। जिद मार के, हद मार के, जिद्दी होंगे स्कूल वाले, नहीं हमें तो एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन कराना है, तो वो आपके मिड टर्म में भी दे देंगे, अदरवाइज ये बोर्ड्स में नहीं आ रहा है। मतलब मेजर आपका फर्स्ट, सेकंड और फिफ्थ चैप्टर पूरा आ रहा है, print culture and the modern world, ये कंप्लीट चैप्टर आ रहे हैं तीनों के तीनों। और जो आपका थर्ड चैप्टर है उसका सिर्फ फर्स्ट टू 1.3 टॉपिक तक आ रहा है, जो मैंने यहाँ उसकी हेडिंग्स भी मेंशन कर दी हैं, दैट्स इट। तो ये आपकी पूरी हिस्ट्री होने वाली है। और मोस्ट एक्सपेक्टेडली लास्ट ईयर तक हर एक किताब की वेटेज इक्वल हुआ करती थी, दैट इज 20 20 20 20, लेकिन इस बार हिस्ट्री को 25 दे रहे हैं, जियोग्राफी को 25 दे रहे हैं, सिविक्स और इको को पंद्रह पंद्रह दे रहे हैं। बाकी एक बार कंफर्म हो जाएगा तो मैं भी आपको बता दूंगी, लेकिन वर्क हार्ड, और वर्क हार्ड क्या यार, मैं हूं ना, मेरे को ये पता है यार बोर्ड्स के साथ ना मेरी चलती है, तुम मेरे मैराथन्स के नीचे जाके कमेंट्स देखो, वही आता है जो कराते हैं, क्योंकि ऑफलाइन को पढ़ाते हैं ना तो एक्सपीरियंस हो जाता है। अभी यूटी में भी I have just took a test in my offline and paid batches, तो वहाँ पे भी क्या हुआ, बच्चे कह रहे अरे ये तो मिड टर्म में, ये तो मिड टर्म में आ सकता है, हमारे पीटी में भी आया था ये वो, तो इतना ना एक एक्सपीरियंस हो जाता है कि वो आ जाता है। तो ज़रूर आप चेक करिएगा, जितने भी चैप्टर्स मैंने पढ़ाए हैं उसके पीछे क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, वो आपको बहुत हेल्प कर सकते हैं। तो ये पूरा आपका हिस्ट्री का सिलेबस है जो बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। तो बस आपको मेजरली 3 चैप्टर लर्न करने हैं, इतना ईजी हो गया, मैं कह रही हूँ ना हमारे टाइम पे 7 चैप्टर, अब सिर्फ 3 चैप्टर रह गए हैं और चौथा चैप्टर बस थोड़ा सा ही, थोड़ा सा।
तो बहुत आराम से हम लोग मिल के इस चीज़ को कर लेंगे। नेक्स्ट आता है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी लास्ट ईयर भी सबसे लेंदी किताब थी क्योंकि इसमें सात चैप्टर्स थे, सबसे लेंदी किताब थी, लेकिन इस बार उस लेंथ को हल्का सा कम कर दिया है। और वो क्या कम किया है आइए देखते हैं। तो पहला चैप्टर पूरा आ रहा है रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, लेकिन आपको पता है नई किताबों में ऑलरेडी रिसोर्सेज की क्लासिफिकेशन डिलीट हो चुकी है तो वो नहीं आ रही है। फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ में भी बहुत कुछ नई किताब में डिलीट हो गया है, बहुत ही छोटू सा वन शॉट में भी लाइक आधे घंटे का चैप्टर ये बचा है। वाटर रिसोर्सेज तो है ही बेटा छोटा सा, लेकिन हाँ इसमें से मैप भी आता है बेटा, डैम्स के ऊपर मैप भी आता है। एग्रीकल्चर में भी ऑलरेडी न्यू बुक में कुछ कुछ पोर्शन जो है वो डिलीट कर दिया है और बाकी जो है न्यू किताबों में वो सारा मतलब कंप्लीटली आ रहा है। यहाँ पे इसीलिए उन्होंने मेंशन नहीं किया है क्योंकि नई किताब उन्होंने छाप दी ना एनसीईआरटी में, नई किताब आ चुकी है तो वो क्यों फिर सब टॉपिक्स टॉपिक्स बार बार मेंशन करे। लेकिन जो ग्लोबल वर्ल्ड था वो पूरा चैप्टर ऑलरेडी एनसीईआरटी में है, उसके बाद उसका डिलीशन हुआ है, इसलिए उसके सब टॉपिक्स लिखे हुए हैं। Then minerals and energy resources भी पूरा आ रहा है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज भी कंप्लीटली आ रहा है, कुछ भी डिलीटेड नहीं है, ना ही नई किताब में कुछ डिलीट हुआ है, ना ही इस बार वैसे कुछ डिलीट हुआ है। Last life lines of national economy, पिछली बार भी उन्होंने रोड्स और रेलवेज वाला टॉपिक ही रखा था, लेकिन इस बार वो भी हटा दिया है, सिर्फ और सिर्फ कह रहे हैं मैप ही आएगा इसमें से बस। तो लाइफ लाइन्स वाले में से सिर्फ और सिर्फ मैप ही आने वाला है, जिसमें पोर्ट्स होते हैं वो मार्क करने आ जाते हैं, तो मुश्किल से एक दो नंबर का मैप बचा है लाइफ लाइन्स वाले चैप्टर में से। तो ये भी बहुत कुछ हल्का हो गया आपके लिए, बहुत बड़ी चीज़ है यार, एक चैप्टर का भी डिलीट होना एक स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी चीज़ है, मैं तो यही कहूँगी बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। सात में से छः तो हो गए एटलीस्ट। तो ये आपका ज्योग्राफी का अ, अभी का फाइनल सिलेबस है। अब आपकी आती है नागरिक शास्त्र, पॉलिटिकल साइंस, सिविक्स, अच्छी लगती है हम सबको बहुत, इसीलिए हमारी सीबीएसई को भी बहुत अच्छी लगी। और एज it is पांच के पांच चैप्टर चेप दिए कि लो भैया इसमें कुछ भी डिलीट हम ना करने वाले हैं, ना ही कोई नई किताब में डिलीशन हुआ है, ना ही कोई सीबीएसई की साइट पे डिलीशन हुआ है। पांच के पांच चैप्टर फुल फ्लेज आ रहे हैं। लेकिन पावर शेयरिंग और फेडरलिज्म तो हम यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे भी कर चुके हैं और बहुत ही आसान है, इसके टेस्ट भी ले चुके हैं, इसके रिवीजन भी करा चुके हैं। जेंडर रिलीजन एंड कास्ट थोड़ा सा लंबा चैप्टर है, पॉलिटिकल पार्टीज थोड़ा सा लंबा चैप्टर है, बस इसके अंदर इस पर थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी और सबसे ज्यादा मेहनत इस पर करनी पड़ेगी। लेकिन अगेन मैं मुश्किल से इस चैप्टर से आपको चार से पांच क्वेश्चन दूंगी और उसके बाहर नहीं आएगा, आई गारंटी, आई गारंटी नहीं आएगा उसके बाहर, तो टेंशन नहीं लेनी है। हम हैं जो मेरे से बच्चे पढ़ते हैं, जो सिर्फ सिलेबस देखने नहीं आए हैं बल्कि मुझसे पढ़ते हैं, तो वो बच्चे जानते हैं कि हम जैसा करते हैं वैसा ही एग्जाम में आ जाता है। कृपा है भगवान की हम पे। <laughs> तो पॉलिटिकल पार्टीज है, एंड then आ जाता है outcomes of democracy, again a very easy chapter and most expected questions इसमें से बन जाते हैं। पिछली बार भी आठ क्वेश्चंस कराए थे इस चैप्टर में से और उसी में से दो क्वेश्चन ऑलरेडी आ गए थे, आठ क्वेश्चंस कराए थे सिर्फ। तो ये चैप्टर्स हैं पांच के पांच, इसके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम आपको करा देंगे एंड सिलेबस के अकॉर्डिंग बस यही आ रहा है सिविक्स में।
अब आ जाती है हमारी इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स तो सबसे छोटी सिलेबस वाली किताब थी, लास्ट ईयर सबसे स्कोरिंग थी क्योंकि 20 नंबर सिर्फ 4 चैप्टर से गेन हो जाते थे, लेकिन इस बार सीबीएसई ने उसको भी हल्का कर दिया। क्या बात है भाई, क्या बात है, 4 चैप्टर्स में से भी हल्का कर दिया भैया, क्या हल्का कर दिया। चैप्टर नंबर 1 आ रहा है development complete, sectors of economy complete, money and credit complete, and globalisation में सिर्फ 2 टॉपिक, यस ओनली 2 टॉपिक, एमएनसीज कट गया पूरा, जिसने किया उसको पता होगा। तो व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन आएगा और कौन-कौन से फैक्टर्स ने इसको इनेबल किया है, ये 2 टॉपिक्स आने वाले हैं बस ग्लोबलाइजेशन चैप्टर में, एल्स एवरीथिंग इज डिलीटेड, खत्म। तो मेजर 3 चैप्टर बचे हैं और 15 नंबर अगर इकोनॉमिक्स लेके आ रही है तो बहुत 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 स्कोरिंग किताब है। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगी इकोनॉमिक्स को सबसे पहले पकड़ लो और खत्म कर दो सबसे पहले। ये 2 चैप्टर्स तो आप अब तक कर चुके होंगे, मनी एंड क्रेडिट भी मैं इस प्लेटफॉर्म पे जल्दी कराने वाली हूँ। नेक्स्ट वीक इसका वन शॉट भी आ जाएगा, वो आने ही वाला है इसी वीक I guess. और तो आपके 3 मेजर चैप्टर जो मिड टर्म में भी आने के एक्सपेक्टेड है वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे। फिर बचेगा ग्लोबलाइजेशन और वो छोटा छोटा सा आ रहा है तो वो भी हम कर लेंगे। तो ये सारा का सारा आपका इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफीज, अरे रुको जरा सब्र करो। पहली बात तो ये सिलेबस की पीपीटी मैं डाल रही हूँ Telegram के चैनल पे, और class 10th वालों के लिए वैसे भी मैं वहाँ बहुत कुछ डालती रहती हूँ। Telegram चैनल का नाम है science and fun 9th 10th 11th, और आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक जो है वो डायरेक्टली मिल जाएगा। एंड यहाँ पे मैं बच्चों के स्कूल के पीटी के PDFs डाल देती हूँ, यहाँ पे मैं नेशनल इन इंडिया के एक्स्ट्रा नोट्स डाले हैं, टाइमलाइन डाली है, माइंड मैप्स डाले हैं, तो बहुत कुछ यहाँ पे मैं already ping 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 भेजती रहती हूँ, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है एसएसटी में उस सब चीज़ों से, तो वो देखना ज़रूर मतलब मत भूलिएगा। साथ ही साथ good luck for your examinations, all the very very best. And अगर आप science and fun के प्लेटफॉर्म पे पेड बैचेस में पढ़ना चाहते हैं, इनरोल करना चाहते हैं, तो class 10th वालों के लिए है बोर्ड्स फाउंडेशन बैच। हमारी ऐप पे बोर्ड्स फाउंडेशन बैच है, जिसका मैं आपको, अ, एक बार स्केड्यूल भी बता देती हूँ। एम डब्ल्यू एफ में यहाँ पे क्लासेस होती हैं, 4 पी एम होती है maths, maths and 5 P M English, and T T S में होती है 4 P M science by Ashu sir and 5 P M S S T by me. तो maths Shashank sir, Deepika ma'am, Ashu sir and यहाँ पे मैं, तो हम सारे रेगुलर बेसिस पे मिलते हैं। और संडे को हम टेस्ट रख देते हैं, जैसे अभी भी संडे को टेस्ट था, तो टेस्ट हो जाता है, असाइनमेंट हो जाता है, डाउट्स हो जाते हैं, तो इस सब एक्स्ट्रा यू नो, अ, देखने के लिए तो आप लोग हमारा पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसपे एक बहुत ही महत्वपूर्ण सेल चल रही है और वो सेल है जिसका कूपन कोड है फ्रीडम।
ये सिर्फ सेल टेन टू फिफ्टीन अगस्त के लिए लगेगी, जिसके अंदर आपको मिलने वाला है fifty percent off, that is आपको ये आठ सौ नौ सौ रुपये का पूरा बैच पड़ेगा, हज़ार रुपये का मैक्सिमम, जिसमें सारे सब्जेक्ट होंगे और जितना भी आपका स्किप हुआ है उसकी भी रिकॉर्डिंग्स आपको मिल जाएंगी। तो ये भी आप ज़रूर देख सकते हैं। एंड प्लीज़ बच्चों, अब इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है पढ़ना शुरू कर दीजिए। मेरा असिस्टेंस हमेशा आपके साथ है। हम पूरे हफ्ते इस चैनल पे लाइव आते हैं। मंडे को साइंस के लिए, ट्यूसडे को इंग्लिश के लिए, वेडनेसडे को हमारा टेंथ का वन शॉट साइंस का एक्सपेरिमेंटल आता है, थर्सडे को साइंस बायोलॉजी की क्लास होती है लाइव, फ्राइडे को मेरी क्लास होती है लाइव, सैटरडे को मैथ्स की क्लास होती है लाइव। तो पूरा हफ्ता हमने यहाँ पे लाइव लगा रखा है class 10th वालों के लिए, और साथ साथ वन शॉट के रिकॉर्डेड सेशंस भी अपलोड होते रहते हैं। तो जुड़े रहिए, और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए एंड इस वीडियो को लाइक करिएगा। और नेक्स्ट आपको क्या चाहिए मेरे से, जैसे मैंने सोचा है कि मैं आपको बताऊं कि how to recognise और remember dates, not recognise remember dates, तो वो भी मैं आपके लिए नेक्स्ट लेके आ जाऊंगी। बाकी अगर आपको और कोई आइडिया जो कुछ मुझसे आपको समझना है, क्विकली वाला भी, यूनिफिकेशन हो गई या कुछ भी हो गया, तो वो आप कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। मिलते हैं अगली ही ऐसी किसी वैल्यूएबल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।